Hello students, today we will discuss about the applications of trigonometry. और मैक्सिमम स्टूडेंट्स के मन में ये क्वेश्चन ज़रूर अराइज होता है कि आखिर हम trigonometry क्यों पढ़ते हैं। जब मैथमेटिक्स में इतने सारे कॉन्सेप्ट्स ऑलरेडी थे तो हमें trigonometry की कहाँ ज़रूरत पड़ती है। तो for those students there are some problems which seems quite difficult if we try to handle them directly. जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि how can we measure the height of a tower. अब अगर किसी टावर की हाइट को हम डायरेक्टली मेजर करने की कोशिश कर रहे हैं तो ये काम बहुत ही डिफ़िकल्ट सीम होता है कि किसी भी टावर की हाइट को डायरेक्टली कैसे मेजर कर सकते हैं। चलो टावर की अगर हम किसी भी तरह कर भी लेते हैं तो how how can we measure the height of a mountain. अब किसी माउंटेन की हाइट कैसे मेजर करते हैं, ये भी एक बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है। How can we measure the height of a building like Burj Khalifa and other skyscrapers? How can we measure the height of a tree, width of a river, height of a flag post, distance between earth and sun, etc. And there are so many such problems which seems quite impossible when we try to handle them directly. So you can realize that there must be some alternate method to tackle these problems, and that alternate method is obviously trigonometry. इन सभी का अल्टरनेट मेथड क्या है हमारे पास, trigonometry. देखो अब इन सभी प्रॉब्लम्स को डायरेक्टली हम सोल्व करने की बजाय trigonometry से बहुत इजीली सोल्व कर सकते हैं। और आप इस बात को ऐसे समझ सकते हो प्रैक्टिकली, अगर मैं आपको एक एग्जांपल बताऊं तो जैसे आजकल चोरी भी डायरेक्टली नहीं की जाती, चोर भी बहुत स्मार्ट हो चुके हैं, वो भी टेक्नोलॉजी की हेल्प से चोरी करते हैं। कैसे, आपको पता भी होगा कि आपके फ़ोन पर एक फ़ेक कॉल आता है, आपसे ओटीपी पूछते हैं और आपका अकाउंट खाली। समझे बात को? तो इसका मतलब चोरी करना, डायरेक्टली चोरी करना भी एक बहुत मुश्किल टास्क हो चुका है आज के टाइम पर। तो फिर उसको भी किसकी हेल्प से आसान कर दिया जाता है, टेक्नोलॉजी की हेल्प से बहुत जल्दी, विदाउट डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली चोरी हो सकती है वो। इसी सेंस में कि इन सभी प्रॉब्लम्स को डायरेक्टली हैंडल करने की बजाय हम trigonometry से बहुत ईजिली हैंडल कर सकते हैं। और इस चैप्टर में, नाइन चैप्टर में हम सारी ऐसी ही कुछ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे जिनको trigonometry की हेल्प से बहुत आसान बनाया गया है। लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं जो हम इस चैप्टर में यूज करेंगे, एक बार वो समझते हैं। <clears throat> And the first one is, सबसे पहला कीवर्ड आता है यहाँ पर एंगल ऑफ एलिवेशन।
Angle of elevation. अब इस बात को समझो एक बार ज़रा, देखो अगर मान लो आपने कभी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ खिंचवाया हो तो वहाँ पर फोटोग्राफर आपको बोलता है कि आप हॉरिजेंटल डायरेक्शन में देखिए सामने की तरफ बिल्कुल, तो इस लेवल को या इस डायरेक्शन को बोलते हैं हॉरिजेंटल लेवल। क्या बोलते हैं? Horizontal level. और ऐसा इसलिए बोला जाता है कि अगर कई बार हमारी <clears throat> नज़रें हॉरिजेंटल लेवल से या तो ऊपर होती है या नीचे होती है तो फोटोग्राफ उससे ठीक नहीं आता। तो अगर मान लो आप हॉरिजेंटल लेवल से ऊपर किसी ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं तो हमें अपनी नज़रें ऊपर की तरफ उठानी पड़ती है उस ऑब्जेक्ट की तरफ, और इस लाइन को जो हमारी आँख से उस ऑब्जेक्ट को कनेक्ट करती है, इस लाइन को बोलते हैं हम लाइन ऑफ साइट। क्या बोलते हैं? Line of sight. Clear? और ये लाइन ऑफ साइट इस हॉरिजेंटल लेवल के साथ जितना एंगल फॉर्म करती है उस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन। क्या बोलते हैं? Angle of elevation. Clear? In the same way अगर हमें किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को देखना हो जो हमारे हॉरिजेंटल लेवल से नीचे है, जैसे ज़मीन पर कोई ऑब्जेक्ट है, तो जब हम उसको देखते हैं तो हमें हमारी नज़रें नीचे की तरफ झुकानी पड़ती हैं, और जितनी नज़रें नीचे करेंगे जितना एंगल होगा लाइन ऑफ साइट का हॉरिजेंटल लेवल के साथ, उस एंगल को बोलते हैं हम एंगल ऑफ डिप्रेशन। क्या बोलते हैं? Angle of depression. Clear? और ये ऐसे कीवर्ड्स हैं जो इस चैप्टर में किसी किसी क्वेश्चन में यूज़ होंगी, तो आपको इनका मीनिंग ज़रूर पता हो कि जब भी वो बोलता है कि एंगल ऑफ एलिवेशन मतलब एक ऐसा एंगल जो हॉरिजेंटल लेवल का और लाइन ऑफ साइट के बीच में है, कब? जब हम किसी ऑब्जेक्ट को देखते हैं जो हमारी लाइन हॉरिजेंटल लेवल के ऊपर हो। और इन द सेम वे अगर हम किसी ऐसी चीज़ को देख रहे हैं जो हॉरिजेंटल लेवल के नीचे है, तो जो एंगल नीचे की तरफ फॉर्म होगा उसको बोलते हैं angle of a depression. Clear? ठीक है। अच्छा चलो आपको अब एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताते हैं, इसी चैप्टर से रिलेटेड है कि मुझे बताओ height of mind Mount Everest क्या होगा, अगर आपको किसी को पता हो तो। हाइट ऑफ माउंट एवरेस्ट, और आई थिंक आप सभी जानते हो, और जो स्टूडेंट नहीं जानते उनके लिए बता देते हैं कि हाइट ऑफ माउंट एवरेस्ट या माउंट एवरेस्ट इस दुनिया की हाईएस्ट पीक है, जिसकी हाइट जब फर्स्ट टाइम मेजर की गई तो वो थी 8848 metre, and that was the world record at that time. मतलब इससे ऊंची उस टाइम पर कोई पीक पीक नहीं थी, इसीलिए इसको highest mountain in the world का एक वर्ल्ड रिकॉर्ड नाम है माउंट एवरेस्ट के नाम पर। अब प्रॉब्लम यही है कि आप ये सोच रहे होंगे कि उससे पहले ही किसी भी माउंटेन की हाइट को हम इतनी एक्यूरेटली नहीं माप सकते थे। क्यों? क्योंकि ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट या ऐसा कोई टूल नहीं था जिसकी हेल्प से ऐसा किया जा सकता। लेकिन <clears throat> एक ब्रिटिश ऑफिसर थे जिनका नाम था सर जॉर्ज एवरेस्ट। क्या नाम था? Sir George Everest. और उन्होंने with the help of trigonometry first time Mount Everest की हाइट को इतनी एक्यूरेटली मेजर किया था और उसके बाद से ही माउंट एवरेस्ट का नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज है as the highest peak in the world. अब आप सोच रहे होंगे कि कैसे मेजर किया, तो ये क्वेश्चन आप बच्चों के लिए स्टिल पेंडिंग है। हम इसको डिस्कस करेंगे जब इस चैप्टर को ख़त्म कर लेंगे, वापस इन सभी क्वेश्चंस पर आएंगे हम। और कुछ क्वेश्चंस तो आप ऐसे हैं जो ड्यूरिंग द एक्सरसाइज खुद ही देख लेंगे कि कैसे सोल्व किए जा सकते हैं। लेकिन जैसे हाइट ऑफ माउंट एवरेस्ट है, इस क्वेश्चन को हम बाद में पूछेंगे आपसे कि इसकी हाइट कैसे मेजर कर सकते हैं। आपको इस चैप्टर के एंड तक वो बातें समझ में भी आ जाएंगी। तो इसके लिए देखो, हम trigonometry का जब भी यूज़ करते हैं तो उसके लिए हमें सिर्फ एक ही डिवाइस की ज़रूरत होती है और उसको बोलते हैं हम थियोडोलाइट। उस डिवाइस का नाम होता है थियोडोलाइट। अब थियोडोलाइट या क्लाइनोमीटर कहें, दोनों का मतलब सेम है। अब ये एक ऐसा डिवाइस होता है जो हमें किसी भी ऑब्जेक्ट का एंगल ऑफ एलिवेशन या एंगल ऑफ डिप्रेशन मेजर करके बता देते हैं। कैसे समझो बात को। और अगर आप थियोडोलाइट देखना चाहते हैं तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं या आपकी NCERT की बुक में फर्स्ट पेज पर इसकी इमेजेस भी मिल जाएंगे आपको। यानी कि this is an instrument, this is an instrument used to used to measure the angle of elevation and depression, angle of elevation and depression and depression. Clear? <clears throat> तो इस डिवाइस का यूज़ करते हैं। अब देखो, कोई भी प्रॉब्लम अगर हम trigonometry की सोल्व करने की कोशिश कर रहे हैं तो उसके लिए हमें सिर्फ सबसे मेन चीज़ होती है उसका एंगल ऑफ एलिवेशन या डिप्रेशन मिल जाए और बाकी डिस्टेंसेज हम आराम से मेजर कर सकते हैं। तो उस एंगल की और उन डिस्टेंसेज की हेल्प से हम किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक प्रॉब्लम लाइक ये प्रॉब्लम्स इनको सोल्व कर सकते हैं। और इस चैप्टर में मैक्सिमम प्रॉब्लम्स हमारी height and distance related problems होंगी। जैसा कि हम समझ सकते हैं कि हाइट को मेजर करना एक क्वाइट डिफिकल्ट टास्क होता है एज कंपेयर टू डिस्टेंस। तो हम डिस्टेंस की हेल्प से हाइट फाइंड आउट कर लेते हैं और एंगल हमें किसकी हेल्प से मिल जाता है, थियोडोलाइट की हेल्प से। क्लियर? तो अब नाइन्थ चैप्टर में हमारे पास एक ही एक्सरसाइज है और हम इसको कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ये था इस चैप्टर का सिर्फ इंट्रोडक्शन। थैंक यू और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।